अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम Chapter 2 का Lecture 3 जो है वो स्टार्ट करेंगे और जो हमारा आज का टॉपिक है वो है format specifiers in C language. आज हम पढ़ेंगे फॉर्मेट स्पेसिफायर्स के बारे में। अब बच्चों, आपको जैसे पिछले लेक्चर में बताया था कि प्रिंट एफ फंक्शन जो है वो स्क्रीन पर आउटपुट डिस्प्ले कराने के लिए यूज़ होता है, लेकिन क्या प्रिंट एफ फंक्शन से जो है वो वेरिएबल की वैल्यू भी डिस्प्ले हो जाती है? तो देखते हैं कि क्या ऐसा हो सकता है या नहीं। अब यहाँ पर एक वेरिएबल है एज जो कि डिक्लेयर किया गया है आई एन टी एज और उसको वैल्यू दी गई है 35। अब हम प्रिंट एफ स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए स्क्रीन पर इसकी आउटपुट जो है वो डिस्प्ले कराने की कोशिश करते हैं। तो प्रिंट एफ और एज को लिखा है इन्वर्टेड कॉमास के अंदर। अब ये डबल कोट्स में, जिस तरह से आपको बताया था कि प्रिंट एफ फंक्शन में डबल कोट्स में जो कुछ भी लिखा होता है वो एज इट इज़ स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाता है। अब जो इसकी आउटपुट आएगी वो आएगी एज, सिंपल जो कि डबल कोट्स में लिखा हुआ था, यानी कि एज की वैल्यू जो है वो डिस्प्ले नहीं होगी। अब अगर हमने प्रिंट एफ फंक्शन को यूज़ करते हुए वैल्यू डिस्प्ले करवानी है तो उसके लिए जो है वो फिर हमें फॉर्मेट स्पेसिफायर्स जो हैं वो यूज़ करने पड़ते हैं। ये एक टेबल है जिसमें फॉर्मेट स्पेसिफायर्स जो हैं वो बताए गए हैं डिफरेंट डाटा टाइप्स के लिए। अब जो फर्स्ट वन है वो इंटीजर डेटा टाइप के लिए जो फॉर्मेट स्पेसिफायर आप यूज़ करते हैं डैट इज़ परसेंट डी और परसेंट आई। कोई भी फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ करने से पहले परसेंट का साइन जो है वो लगाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो डाटा टाइप है डैट इज़ फ्लोट और उसके लिए जो फॉर्मेट स्पेसिफायर है that is percent F. Next जो डाटा टाइप है that is character C H A R और उसके लिए जो फॉर्मेट स्पेसिफायर है डैट इज़ परसेंट सी। यानी अगर आपने जो है वो आउटपुट में प्रिंट एफ फंक्शन यूज़ करते हुए आपने उसकी वैल्यू डिस्प्ले करनी है तो उसके लिए आपको फॉर्मेट स्पेसिफायर जो है इंटीजर के लिए परसेंट डी या परसेंट आई, फ्लोट के लिए परसेंट एफ और सी एच ए आर के लिए जो है वो परसेंट सी यूज़ करना पड़ेगा। अब इस एग्जाम्पल को देखते हैं, इसमें जो है फॉर्मेट स्पेसिफायर्स यूज़ किए गए हैं। अगर आप देखें तो एक वेरिएबल हाइट जो है वो डिक्लेयर किया गया है जिसकी डाटा टाइप है फ्लोट और इसकी वैल्यू दी गई है 5.8। दूसरा वेरिएबल जो है वो डिक्लेयर किया गया है एज और इसकी डाटा टाइप है इंटीजर और वैल्यू है इसकी 35। अब प्रिंट एफ स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए आउटपुट अब इन दोनों की जो है वो स्क्रीन पर डिस्प्ले करवानी है। तो अगर आप देखें तो कोटेशन डबल कोट्स में लिखा गया है माई एज इज़ परसेंट डी। अब ये जो परसेंट डी है यहाँ पर वैल्यू जो है वो रिप्लेस होगी और किसकी रिप्लेस होगी, एज की, जो कि है 35। और उसके बाद लिखा हुआ है my height is percent F. अब यहाँ पे परसेंट एफ की जगह जो है वो हाइट की वैल्यू जो है वो रिप्लेस होगी जो कि है 5.8।
इसके बाद जो है कॉमा यूज़ हुआ है और इसके बाद दोनों वेरिएबल नेम्स जो हैं वो लिखे गए हैं कि जिस सीक्वेंस में इसको जो है वो डिस्प्ले कराना है। पहले एज चूँकि डिस्प्ले कराना है इसलिए एज का वेरिएबल, उसके बाद हाइट का। अब अगर आप इसकी आउटपुट देखें तो आप देखें my age is thirty five and my height is five point eight और उसके बाद आप देखें फाइव ज़ीरोज़ हैं। तो जब हम यूज़ करते हैं फ़्लोट की, और आपको पहले भी बताया था कि इसमें जो फ़्लोट की डेटा टाइप होती है उसमें पॉइंट के बाद सिक्स डिजिट्स तक जो है वो प्रिसीजन होती है, तो इसलिए हम यहाँ पे परसेंट एफ में जो है वो पॉइंट के बाद सिक्स डिजिट्स जो हैं वो डिस्प्ले होंगे।